नमस्कार दोस्तों, India strikes चैनल पर आपका स्वागत है। तो कुछ दिनों पहले जब इसराइल ने सीरिया में दमास्कस में ईरानियन एम्बेसी के ठीक बगल वाले बिल्डिंग को जब उड़ा दिया प्रिसीजन स्ट्राइक करके, तो उसी टाइम से ईरान से ये रिस्पॉन्स आना शुरू हो गया था कि इसराइल को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा और इसराइल को इसका प्रत्युत्तर देने के लिए ईरान एक मैसिव स्ट्राइक इसराइल के ऊपर लॉन्च करेगा। अब इसके ऊपर काफी सारी बैक एंड फोर्थ हुई, काफी सारी खबरें आई और साथ में ये भी बताया गया कि इसराइल और यूएस दोनों ही प्रिपेयर कर रहे हैं अपने आप को इस मैसिव अटैक के लिए। उसी के चलते आज ये खबर आई कि यूएस ने इराक और जॉर्डन में, जो कि ईरान से इसराइल तक पहुंचने में बीच में दो कंट्रीज पड़ते हैं, उन दोनों ही कंट्रीज में एयर डिफेंस सिस्टम को इंक्रीज कर दिया गया है, जिससे ईरान की तरफ से अगर कोई भी मिसाइल, रॉकेट या कोई भी एयरबॉर्न डिवाइस फायर हो तो उसको वहीं पर इराक या जॉर्डन की एयर स्पेस में मार गिराया जा सके। दूसरी तरफ इसराइल में भी इसके ऊपर प्रिपरेशन काफी लंबे समय से चल रही है। उन्होंने जो भी आईडीएफ के सोल्जर्स हैं और जो रिजर्व फोर्सेस हैं उन सभी की छुट्टियां कैंसिल कर दी हैं और उन सभी को हाई अलर्ट पर रख दिया है। इसके सामने ईयू में से भी, यानी कि यूरोपियन कंट्रीज में से और अन्य कई देशों में से भी ये रिक्वेस्ट की जा रही थी ईरान को कि वे लोग अपना जो अटैक है उसकी इंटेंसिटी कंपैरेटिवली कम रखें ताकि एक वर्ल्ड वाइड वॉर ब्रेकआउट ना हो। लेकिन 7 अप्रैल को आदि अचिन जी ने, जो कि डेफटॉक्स यूट्यूब चैनल चलाते हैं, उन्होंने एक क्वेश्चन किया था इसी ईरान के रिटेलिएशन के बारे में। तो उसी के ऊपर जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमने रिस्पॉन्ड किया था कि Iran directly country to country war में नहीं जाएगा, वो उसके लिए मेंटली या फिजिकली रेडी नहीं है, लेकिन वो अपनी प्रॉक्सीज यूज करेगा जो है हिजबुल्लाह, हुतीस और हमास। तो उसी पर चलते हुए ईरानियन प्रॉक्सीज हिजबुल्लाह और हमास ने कल मैसिव स्ट्राइक्स लॉन्च किए थे इसराइल के खिलाफ। ये बताया जा रहा है कि हिजबुल्लाह की तरफ से तकरीबन 50 रॉकेट्स फायर किए गए थे नॉर्दर्न इसराइल की ओर, जहां पर दूसरी तरफ गाजा में से, जी हां, गाजा में से हमास द्वारा भी कई सारे रॉकेट्स सिदरोत सिटी की ओर फायर किए गए थे। तो उसी के चलते इसराइल हाई अलर्ट पर है और यूएसए भी हाई अलर्ट पर है। उसने अपने डिफेंस सिस्टम्स और अपनी प्रेजेंस मिडल ईस्ट में फिर से बढ़ा दी है। वो चाहता है, जो कि हम पिछले कई समय से कहते आए हैं, कि यूएसए ये चाहता है कि ईरान के साथ उसका डायरेक्टली युद्ध हो ताकि वो ईरान में घुस सके और उन लोगों के जो पीएनएसी से रिलेटेड प्लान्स हैं उनको सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर सके। लेकिन ईरान बहुत ही स्मार्टली मूव कर रहा है, बहुत ही कॉन्शियसली मूव कर रहा है और directly country to country war में ना उतरते हुए अपने प्रॉक्सीज को उन लोगों के ऊपर अटैक करने के लिए भेज रहा है। लेकिन उसमें भी एक कैश है, ये जो पर्टिकुलर अटैक्स हुए थे कल रात को नॉर्थर्न इसराइल और गाजा में से, उस प्रकार के अटैक्स टाइम टू टाइम होते आए हैं काफी लंबे समय से, खास करके 7 अक्टूबर से। लेकिन ये जो पर्टिकुलर अटैक्स हैं, ये जो इंटेंसिटी है, वो ना ही हिजबुल्लाह और ना ही हमास कंटिन्यू कर पा रहे हैं। तो आने वाले समय में देखना होगा कि कितने कंटिन्यूअसली ये अटैक्स करते हैं जो ईरान द्वारा सपोर्टेड प्रॉक्सीज हैं, जो कि लेबनान में, गाजा में और यमन में बैठी हैं, उन लोगों के द्वारा। हाल में रेड सी में भी कंपैरेटिवली अटैक कम हो गए हैं, लेकिन यूएस उन लोगों को काउंटर नहीं कर पा रहा है, हुथीज को काउंटर नहीं कर पा रहा है। और इस प्रकार के स्टेटमेंट्स यूएस में से भी निकल कर आ रहे हैं कि यूएस नेवी कई सारे स्ट्राइक्स कर रही है यमन में, लेकिन जो हुथीज के ठिकाने हैं, जो लोकेशंस हैं, उनके ऊपर कोई भी क्षति नहीं पहुंचा पा रही। तो आने वाले समय में देखना होगा कि कितना और कॉम्प्लिकेट होता है युद्ध, और साथ ही में ईरान कितने स्मार्टली मूव करके इजराइल और यूएस को पीछे हट करने के लिए मजबूर कर सकता है। यूएस ने बार बार पीछे हट की है, जैसे कि हमने देखा वियतनाम वॉर में, अफगानिस्तान में और अन्य कई जगहों पर। तो आने वाले समय में वो इराक और सीरिया में से भी पीछे हट करे, इस इजराइल वॉर में से पीछे हट करे और साथ ही में यूक्रेन वॉर से भी धीरे धीरे बाहर निकले, तो कोई भी आश्चर्य नहीं होना चाहिए। जैसे जैसे अपडेट्स आएंगी हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे। तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मिलेंगे अगली खबर में, तब तक के लिए jay hind, har har mahadev.